Hello good morning student I hope कि ठीक हो गए। क्लास फोर्थ की स्टडी करने जा रहे हैं। सब्जेक्ट हमारा हिंदी का है। वीडियो नंबर हमारी कौन सी है बेटा? वीडियो नंबर फ़र्स्ट है। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर हमारा फिफ्टीन है। मन बुद्धि शेर। मंद बुद्धि शेर मतलब कि कम बुद्धि वाला शेर। ओके स्टूडेंट तो मैं स्टार्ट करती हूँ, चैप्टर स्टार्ट करती हूँ। तो ध्यान से सुनना स्टोरी बड़ी स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है। ओके स्टूडेंट एक भूखा शेर जंगल में मारा मारा फिर रहा था। उसे बहुत बहुत ज़ोर की भूख लगी थी। काफ़ी देर तक जंगल में भटकने के बाद जब, भटकने के बाद भी जब उसे शिकार नहीं मिला तो वह सोचने लगा, अब क्या करूँ, कहाँ जाऊँ? काश हम भी दूसरे जानवरों की तरह फल फूल पत्ते खाकर शाकाहारी रहते तो मुझे इस प्रकार भोजन भूखा ना रहना पड़ता। क्या सोच रहा है वो? शेर सोच रहा है। एक तो पहले वो बहुत ही बहुत क्या होता है मतलब कि ज़्यादा शक्तिशाली नहीं होता और भूख के मारे उसकी बॉडी के अंदर जान भी नहीं होती तो वो सोचने लग जाता है, काश काश हम भी दूसरे जानवरों की तरह होते, फल फूल पत्ते खाकर शाकाहारी रहते और अपना जीवन भी उनकी तरह व्यतीत करते। तो उसको आज उसकी, उसको आज इस तरह भूखा ना रहना पड़ता, ठीक है। तभी शेर को एक गुफा दिखाई दी, वह उसमें घुस गया। वहाँ कोई नहीं था। उसने सोचा, यहाँ कोई यहाँ कोई तो जानवर रहता होगा, वह जब आएगा तब मैं उसे मारकर खा जाऊँगा, ऐसा सोचकर वो बैठ गया। कहाँ बैठ गया? शेर एक गुफा में घुसकर बैठ गया। उसको यहाँ लगा कि ये गुफा है तो इसमें कोई ना कोई जा, जानवर अवश्य रहता होगा, अभी वो फ़िलहाल नहीं है, जब वो आएगा तो उसको मारकर मैं खा जाऊँगा। ठीक है स्टूडेंट, खा जाऊँगा। तो वो वहाँ पे जाकर बैठ जाता है, वहाँ पे जाकर घुसकर बैठ जाता है। काफ़ी देर बाद गुफा में रहने वाला गीदड़ वहाँ पहुँचा, परंतु बाहर से ही गीदड़ समझ गया कि उसकी गुफा में शेर घुस घुसा है। उसे अपनी मौत नज़दीक दिखाई देने लगी। किसको? गीदड़ को अपनी मौत नज़दीक दिखाई देने लगी, पर उसने हिम्मत नहीं हारी। किसने? गीदड़ ने हिम्मत नहीं हारी। चतुर गीदड़ ने बाहर से ही गुफा की ओर देखकर आवाज़ लगाई, ओ गुफा, ओ गुफा, लेकिन उसे कोई उत्तर नहीं मिला। किसने? गीदड़ ने कहा, ओ गुफा, ओ गुफा, उसको कोई भी उत्तर नहीं मिला। तब वह फिर बोला, हे हे गुफा। कौन बोला? गीदड़ बोला, हे गुफा, तुझसे मैंने कहा था, तुझसे मैंने कहा था। कौन बोलता है? गीदड़ बोलता है कि ये गुफा, तुझसे मैंने कहा था कि मैं जब कभी बाहर से आकर तुझे पुकारूँगा तब तो मुझे उत्तर देगी। अपना दिमाग वो लगाता है, गीदड़ अपना दिमाग लगाता है कि अगर इसके अंदर कोई है तो वो कोई ना कोई जवाब ज़रूर देगा, उत्तर ज़रूर देगा, तब तू मुझे उत्तर देगी, नहीं तो मैं तुझे छोड़कर किसी दूसरी गुफा में रहने चला जाऊँगा। गीदड़ ने ये योजना बनाई कि अगर मैं चिल्लाऊंगा, ऐसे कहूँगा तो अंदर जो आ, जो भी जानवर होगा वो आवाज़ ज़रूर देगा। अंदर अंदर बैठा शेर ने सोचा कि गीदड़ जब यहाँ आकर बोलता होगा तो यह गुफा उसकी बात का उत्तर ज़रूर देती होगी।
वो जो शेर था MUNDBUDHI SHER, वो भी सोचने लगा कि अगर ये गीदड़ आके यहाँ पे आवाज़ देता होगा तो ये जो गुफा है ज़रूर आवाज़ देती होगी, परंतु आज मेरे भय से ये उत्तर नहीं दे रही है। शेर सोचने लगा कि इस वजह, किस वजह से ये आज मैं इसके गुफा के अंदर बैठा हूँ, इस वजह से वो आवाज़ नहीं दे रही है। किस कारण? उसके भय के कारण। मैं इसे पुकार कर कहता हूँ। क्या बोलता है शेर? बोल दिमाग से लगाता है कि इसे मैं पुकार कर कहता हूँ, शायद मेरी बात सुनकर यह बोल पड़े और गीदड़ भीतर आकर मेरा शिकार बन जाए। ऐसा सोचकर शेर ने एक जोरदार दहाड़ दहाड़ मारते हुए कहा। किसने? शेर ने सोच सोचकर, एक बार शेर सोचता है, ऐसा सोचकर शेर ने एक जोरदार दहाड़ मारते हुए कहा, गीदड़ भाई भीतर आ जाओ, यह तुम्हें कोई डर नहीं। क्या बोलता है शेर? बोलता है कि गीदड़ भाई भीतर आ जाओ, यहाँ तुम्हें कोई डर नहीं है। शेर की दहाड़ सुनकर गुफा गूंज उठी। शेर की दहाड़ सुनकर जो गुफा थी गूंज उठी और सारा जंगल दहल गया। गीदड़ सिर पर पैर रखकर भागा और उसने इस प्रकार बड़ी चतुराई से अपनी जान बचा ली। शेर अपने माथे पर हाथ रख मारकर अपनी मन बुद्धि को कोसने लगा कोसने लगा कि उसने हाथ आया शिकार अपनी बेवकूफ़ी से हाथों से निकाल दिया। तो जो जब शेर चिल्लाता है तो उसके चिल्लाने से पूरी गुफा हिल जाती है, जंगली जानवर भी हिल जाते हैं और गीदड़ को समझ में आ जाता है कि उसकी गुफा के अंदर एक शेर था जो उसका शिकार करने के लिए बैठा हुआ था। जब जब शिकार जो गीदड़ होता है उसकी आवाज़ सुनकर भाग जाता है तो शेर अपनी मन बुद्धि बुद्धि को कोसता है कि उसने अच्छा खासा आया शिकार को हाथों से गंवा दिया। तो ये चैप्टर हमारा यहीं फिनिश होता है। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन मैं दे रही हूँ जो आपको खुद से करने हैं। क्वेश्चन नंबर टू और फोर्थ आपको करने हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो मैंने फिल कर रखे हैं, ये आपको खुद से करने हैं चैप्टर दोबारा से रीड करके। तो आज की क्लास यहीं फिनिश होती है। Okay student.